Hey everyone, welcome to your educator and we are doing revision chapter wise through multiple choice question. और जो चैप्टर है इसके आधे पोर्शन क्वेश्चन हम लोगों ने लास्ट वीडियो में कर लिया है और आज है Electric Charges field and Electrostatic Potential and Capacitance chapter का रिमेनिंग क्वेश्चन 50 क्वेश्चन का दो पार्ट में डिवीजन करके करते हैं। और इसमें क्वेश्चन के जरिए जो भी उसे रिलेवेंट थ्योरी होते हैं उसका भी हम लोग कॉम्प्रिहेंसिव तरीके से रिवीजन करते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं और आज के पहले सवाल से जो पहला क्वेश्चन दिया है मेरा ये कुछ ऐसा है कि There are three co-, conducting concentric spherical shell having charge Q minus Q to Q respectively as shown in the figure. Then electric field intensity at point P, और जो point P है इसका डिस्टेंस कितना दिया है तो डिस्टेंस के वैल्यू 2.5 आर दिया हुआ है। देखो ध्यान देने वाली बात ये होता है कि जो सेल होता है इससे रिलेटेड थ्योरी आपने क्या जानते हैं। सेल से रिलेटेड थ्योरी ये होता है कि ये पॉइंट है इसका रेडियस अगर आर दिया है तो इलेक्ट्रिक फील्ड ई का वैल्यू कितना होता है, जीरो होता है। जब पॉइंट कहाँ पे होता है, इनसाइड होता है, और वहीं पे जब बाहर चले जाते हैं तो इसका वैल्यू के Q by R square होता है, आर स्क्वायर होता है for the R greter than equals to R होता है। ये पॉइंट आप समझेंगे। अब एट पॉइंट पी हम बात करते हैं तो पॉइंट पी पे जब हम देखेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या हो जाएगा, ये जो अंदर वाला सेल है और ये सेल इसके बाहर में हो गया, तो यहाँ पे टोटल चार्ज उसके अंदर में कितना है, डिवाइडेड बाई आर स्क्वायर कर देते हैं तो के हो गया। और टोटल चार्ज देखेंगे तो अंदर वाले पे क्यू है और ये माइनस क्यू है, तो चार्ज हो जाएगा Q minus Q divided by कितना हो जाएगा आर स्क्वायर, ये कैंसिल हो जाएगा और फील्ड के वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ पे zero. So the value net electric field at this point P is equals to zero. Cell के बाहर में पॉइंट है के क्यू बाई आर स्क्वायर, ये कॉन्सेप्ट हमने लगाया। अगला सवाल है कि two point charges four Q and Q are placed on the X axis as shown in the figure, then distance between the two charges 3 metre, the net electric field is at distance is zero. तो जीरो जहाँ पे भी बात करना है ना, मैं मान लिया पॉइंट पी है, तो ये दरअसल में एक ऐसा पॉइंट होता है जहाँ पे दो इलेक्ट्रिक फील्ड एक दूसरे को कैंसिल करता है, एक दूसरे को हटाता है। एक्स हो जाएगा, दूसरा हो जाएगा थ्री माइनस एक्स हो जाएगा, मतलब यहाँ पे जो 4 कूलम है इसका फील्ड का वैल्यू और जो क्यू कूलम है इसका फील्ड का वैल्यू दोनों बराबर हो जाएगा। तो ये कितना हो गया, के हो गया, और चार्ज हो गया फोर क्यू और डिस्टेंस के वैल्यू कितना हो जाएगा थ्री माइनस एक्स का whole square and this is equals to K हो गया, और चार्ज के वैल्यू क्यू हो गया और ये कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर हो गया। क्यू क्यू कैंसिल हो गया और ये कैंसिल हो जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगा टू डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा थ्री माइनस एक्स का whole square and this is equals to one by X का होल स्क्वायर। ये वैल्यू कितना हो जाएगा two divided by three minus x is equals to one by x and this equals to two x and that is equals to three minus x. So value कितना हो जाएगा थ्री एक्स इक्वल्स टू थ्री। तो वैल्यू कितना लिखेंगे, एक्स का वैल्यू हो जाएगा, एक्स का वैल्यू हो जाएगा 1 मीटर। तो इस केस में जो फील्ड है वो जीरो हो जा रहा है, इसका डिस्टेंस चार्ज क्यू से कितना हो जा रहा है 1 मीटर हो जा रहा है। So option 3 would be the correct answer for this question. Now moving ahead to this question, a uniform electric field E exists between the two parallel identical plates having the opposite charges on each plate. An electron enters in the field between the plates with speed v naught as shown in the figure. Then length of each plate is L. Her plate का लेंथ कितना दिया हुआ है, L दिया हुआ है। Then the angle of angle with which the electron deviates from the initial path is, देखो कहाँ पे डेविएट करता है ना, ये एंगल थीटा निकालने के लिए बोला गया।
देखो सबसे पहली बात है कि इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा है तो इलेक्ट्रिक फील्ड वर्टिकल है ना, और चला हॉरिजॉन्टल है, मतलब हॉरिजॉन्टल में कोई फोर्स लगेगा नहीं, तो हॉरिजॉन्टल में इसका वेलोसिटी कितना रह जाएगा, वी नॉट रह जाएगा। और क्योंकि इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रिक फील्ड नीचे लग रहा है, तो इस पर चार्ज निगेटिव होने की वजह से फोर्स किधर लग जाएगा, ऊपर लग जाएगा। तो एक्सेलरेशन कितना हो जाता है, फोर्स डिवाइडेड बाई मास ना हो जाता है। और वेलोसिटी v लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, u प्लस ए टी हो जाएगा। और वर्टिकली तो इनिशियली कोई वेलोसिटी था नहीं, और एक्सेलरेशन कितना होगा, q E by M into time t ना हो जाएगा। अब टाइम कैसे निकालोगे आप, तो टाइम निकालेंगे कि लेंथ एल चल रहा है, वेलोसिटी वी नॉट से चल रहा है, तो टाइम टी का वैल्यू कितना हो जाएगा, length L by V naught. तो इसका मतलब हो जाएगा यहाँ पे जो वेलोसिटी का वैल्यू है वाई डायरेक्शन में, ये वैल्यू कितना हो जाएगा, तो क्यू ई बाई एम हो जाएगा और इंटू कितना हो जाएगा, एल बाई वी नॉट हो जाएगा। तो ये जो चार्ज पार्टिकल यहाँ पहुँचा है, इसके वेलोसिटी का एक कंपोनेंट वाई में हो जाएगा और एक कंपोनेंट एक्स में हो जाएगा, और एक्स का जो कंपोनेंट है वो कितने के बराबर है, तो ये वी नॉट के बराबर है। अगर हम tan थीटा निकालना चाहते हैं तो tan थीटा होता है परपेंडिकुलर बाई कितना हो जाता है, बेस होता है। और वी वाई की बात करते हैं तो ये दिया है Q E L divided by कितना है, एम वी नॉट, और इस पूरे एक्सप्रेशन को डिवाइड कर देंगे वी नॉट से। सो, हम लिखते हैं tan theta equals to Q E L divided by कितना हो जाएगा, एम वी नॉट स्क्वायर हो जाएगा। समझ रहे हैं बात को। और ये यहाँ पे जब देखते हैं एक्सप्रेशन में तो ये कहाँ पे दिखता है, ऑप्शन नंबर टू में देखिए, theta equals to tan inverse Q E L divided by कितना हो जाएगा, एम वी नॉट स्क्वायर हो जाएगा। So option number two would be the correct answer for this question. Moving ahead, next question है, इसमें कह रहा है कि <clears throat> two metal sphere of radius thirty centimetre and ten centimetre. मान लेते एक मेटल स्फेयर दिया है, इसका रेडियस कितना दिया है, थर्टी सेंटीमीटर दिया है, और वहीं पे दूसरा मेटल स्फेयर दिया है, इसका रेडियस कितना दिया है, तो ये रेडियस दिया अपना टेन सेंटीमीटर दिया है। एंड गिवन चार्ज, चार्ज कितना दिया है, तो क्यू वन का जो वैल्यू दिया है ये दिया है ट्वेंटी माइक्रोकुलम दिया है, और जो क्यू टू दिया है इसका वैल्यू कितना दिया है, सिक्सटी माइक्रोकुलम है। Then they are connected by a conducting wire, then the final charge on the sphere of radius ten centimetre. देखिए कंडक्टिंग वायर से जब भी कनेक्ट करते हैं ना, कंडक्टिंग वायर से जब भी कनेक्ट करते हैं तो इसका काम क्या होता है, सेम पोटेंशियल कर देता है। कैसा होता है, सेम पोटेंशियल दोनों ही स्फीयर का कर देगा। और जब दोनों ही स्फीयर का सेम पोटेंशियल कर देगा एंड हमें फाइंड करना है चार्ज, तो मान लीजिए कंडक्ट, कनेक्ट करने के बाद इसमें चार्ज क्यू वन हो गया और इसमें चार्ज कितना हो गया, क्यू टू हो गया। Then the from principle of conservation of charge Q one plus Q two का जो वैल्यू हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, तो ये जो वैल्यू होगा मेरा चार्ज का, ध्यान से समझने वाली बात ये है कि ये जो इनिशियल चार्ज था ना इसके सम के बराबर हो जाएगा, और इनिशियल चार्ज का जो सम हो जाएगा कितना हो जाएगा, Q one plus Q two हो जाएगा, और ट्वेंटी प्लस सिक्सटी कितना हो जाएगा, एटीन हो जाएगा। So the value of sum of charges is equals to eighty microcoulomb है, यहाँ से ये निकल जाएगा।
अब देखोगे दूसरा कि हमें तो चार्ज चाहिए ना क्यू वन क्यू टू, तो चार्ज किसी भी बॉडी के ऊपर होता है ना, ये दरअसल में उसके कैपेसिटी के रेशियो के बराबर होता है। और स्फेरिकल जो कैपेसिटर है उसका जो कैपेसिटी होता है four pi epsilon naught R होता है। So this is four pi epsilon naught R one और ये हो जाएगा four pi epsilon naught R two. R one की बात करते हैं तो आर वन थर्टी है, आर टू की बात करते हैं तो ये टेन हो जाता है, तो वैल्यू कितना हो गया, थ्री हो गया। तो हमें चाहिए चार्ज क्या, क्यू टू चाहिए, तो क्यू टू चार्ज चाहिए ना, सेकेंड वाला जो बॉडी दिया है इस पे चार्ज कितना है। तो यहाँ से Q1 का वैल्यू अगर हम लिखते हैं तो ये कितना हो जाएगा, Q1 की बात करेंगे तो थ्री टाइम्स क्यू टू हो जाएगा। सो, आप जब देखते हो यहाँ पे तो क्या हो जाएगा, ये वाला जो एक्सप्रेशन है Q1 के जगह पे रख देंगे थ्री क्यू टू प्लस में क्या दिया है Q two is equals to eighty, so three one four हो जाएगा क्यू टू और इसका वैल्यू हो जाएगा एटी। सॉल्व करने पे देखेंगे तो क्यू टू का वैल्यू एट्टी बाई फोर मतलब ट्वेंटी माइक्रोकुलम इसका आंसर आ जाएगा। तो चार्ज का जो वैल्यू हो जाएगा दूसरे वाले स्फीयर पे ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी माइक्रोकुलम, और यही तो पूछा था दस सेंटीमीटर वाले पे फाइनल चार्ज कितना होता है, तो वी हैव कैलकुलेटेड दिस। अब आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, बहुत ही बेहतरीन सा क्वेश्चन दिया है। बोला है कि two capacitor of capacitance C and two C and breakdown voltage V and V by two respectively are connected in series. Very very conceptual question. एक का कैपेसिटी सी दिया है और दूसरे का कैपेसिटी कितना दिया है, टू सी दिया है। इसका कैपेसिटी सी है और इसका कैपेसिटी टू सी दिया है, इसका पोटेंशियल we दिया है और इसका पोटेंशियल वी बाई टू दिया है। जब दोनों को कनेक्ट कर देते हैं सीरीज में, then breakdown voltage of the series combination is what. देखो इस तरह का क्वेश्चन जब भी पूछा जाए ना तो ये सोचना है कि जो सीरीज कॉम्बिनेशन होता है इसमें सब कुछ तो अलग हो सकता है लेकिन चार्ज का वैल्यू हमेशा सेम होगा। तो इसमें ये दोनों का जो मैक्सिमम चार्ज होगा, जैसे ब्रेकडाउन वोल्टेज हुआ तो इसके ऊपर में मैक्सिमम चार्ज कितना हो सकता है, सी वी हो सकता है, और इसमें मैक्सिमम चार्ज निकलेंगे तो कितना हो जाएगा, टू सी हो जाएगा इंटू कितना हो जाएगा, वी बाई टू हो जाएगा। तो इस पर भी चार्ज कितना आ जाएगा, सी वी हो जाएगा। अब क्योंकि दोनों पे चार्ज जो दिया है इसका वैल्यू कितना दिया है, सी वी, और सी वी चार्ज हमारा इस जगह पे गिवन है। तो अब यहाँ पे जब हम कैलकुलेट करते हैं पोटेंशियल का वैल्यू तो दोनों पे कॉमन हो गया ना, ये तो मिनिमम हो गया, तो फिर सी वी चार्ज ही फ्लो करा देंगे ना। इसमें लॉजिक है कि मान लेते हैं कि हमारे दोनों चार्ज सेम आया, दोनों चार्ज सेम नहीं आता, तो उस केस में क्या होता है कि जो मिनिमम चार्ज होता है ना वो वाला फ्लो करा देते हैं, जो इसमें मिनिमम चार्ज होता है वो फ्लो कराते हैं, फिर इंडिविजुअल का पोटेंशियल निकाल के जोड़ देते हैं। लेकिन दोनों पे चार्ज सेम दिया तो कोई टेंशन नहीं, सी भी चार्ज फ्लो कराएंगे तो इसका पोटेंशियल we हो जाएगा और इसका वी बाई टू हो जाएगा। तो वी जो कॉम्बिनेशन का हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगा वी हो जाएगा प्लस में कितना हो जाएगा, वी बाई टू हो जाएगा। तो सम करने पे कितना आ जाएगा, थ्री वी बाई टू हो जाएगा। So the answer for this question is option number three, और ये वैल्यू कितना हो जाएगा, थ्री वी बाई टू हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Consider then electric field E is 10 Newton per coulomb I cap, then electric flux through the square, uh, cross sectional area 4I square, uh, 4I meter square कितना बात करना है।
देखिए तो जब फ्लक्स की बात करते हैं तो फ्लक्स निकालना हमारा बहुत ही बेहद सा आसान काम होता है, वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स। तो फ्लक्स होता है डायरेक्टली इलेक्ट्रिक फील्ड अगर दिया है और एरिया दिया है तो दोनों का डॉट प्रोडक्ट कर देते हैं। ध्यान से देखेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड भी कितना दिया है, आई में दिया है, और एरिया भी कितना दिया है, फोर में दिया है। दोनों का यूनिट वेक्टर कितना है, आई कैप दिया है, और इसका भी कितना दिया हुआ है, आई कैप दिया हुआ है। तो आई और आई का कितना हो जाता है, वन। तो सॉल्व करने में वैल्यू कितना हो जाता है, फोर्टी हो जाएगा, newton metre square per coulomb इसका वैल्यू हो जाएगा। तो देखेंगे तो ऑप्शन नंबर फोर इसमें करेक्ट हो रहा है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन था। नेक्स्ट है कि a potential difference of 16 volt exist across a parallel plate capacitor with the air between the plates. चलिए पहले केस में इसमें क्या दिया हमने, एयर दे दिया है, ठीक है, बहुत बढ़िया। ये कैपेसिटर बना दीजिए, इसके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस दिया है, ये आप अप्लाई कर दो, और ये जो पोटेंशियल डिफरेंस दिया है इसका वैल्यू कितना है, 16 वोल्ट दिया है, तो इस पे चार्ज प्लस सी वी और इस पे चार्ज माइनस सी वी हो जाएगा। पहले ईयर में when a dielectric slab is introduced between the plates such that the space between the plates is completely filled with dielectric for the same configuration, potential difference is 4 volt. Then the dielectric constant of the material is what? क्या बात है, बहुत अच्छी बात की इसने। तो कैपेसिटी अगर सी दिया है तो दूसरे वाले केस में जब हम बात करते हैं ना, तो यहाँ पे सेकेंड केस में बोला पोटेंशियल डिफरेंस कितना हो जा रहा है, फोर वोल्ट हो जा रहा है। यहाँ वोल्टेज चेंज हो रहा है, इसका मतलब क्या होता है कि बैटरी डिस्कनेक्ट हो जा रहा है। देखो याद रखना है कि जब भी डायलेक्ट्रिक इंट्रोड्यूस करते हैं तो दो केस होता है। एक होता है कि वोल्टेज अगर हमारा दिया है, वोल्टेज कैसा दिया है, कांस्टेंट है, तो इसका मतलब क्या होता है, बैटरी कनेक्टेड दिया हुआ है। इसका मतलब होता है कि बैटरी मेरा कैसा है, कनेक्टेड है। और एक केस होता है जिसमें हम लोग बात करते हैं चार्ज क्या हो जाता है, मेरा कांस्टेंट हो जाता है। तो चार्ज कांस्टेंट है, इसका मतलब बैटरी कैसा हो जा रहा है, बैटरी हो जा रहा है डिसकनेक्टेड। तो बैटरी डिसकनेक्टेड हो गया मतलब वोल्टेज चेंज हो रहा है, तो चार्ज तो कैसा होगा, कांस्टेंट हो जाएगा। तो Q equals to C V ना होता है, तो V equals to क्या लिखेंगे, तो Q by कितना हो जाएगा, C हो जाएगा ना। तो क्या कह सकते हैं, तो वोल्टेज तो सेम है, तो मान लेंगे सेकेंड केस का voltage divided by first case का वोल्टेज लिखेंगे, तो Q by कितना हो जाएगा, सी टू हो जाएगा, और ये वैल्यू कितना हो जाएगा, Q by C one हो जाएगा। तो Q से Q cancel हो जाएगा और ये कितना होगा, C one by C two हो जाएगा। अब ध्यान देने वाली बात यह है कि विदाउट डायलेक्ट्रिक अगर इसका वैल्यू C दिया है तो विथ डायलेक्ट्रिक कितना होगा, K इंटू सी ना हो जाएगा। तो V two by V one लिखेंगे तो सी वन का वैल्यू C हो जाएगा, तो K, इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, K इंटू सी। और बाद का पोटेंशियल कितना दिया है, फोर दिया है, और पहले का पोटेंशियल कितना दिया है, सिक्सटीन दिया है, and that is C by K into C हो गया। तो इससे इसको कैंसिल कर देंगे और फोर से सिक्सटीन करेंगे तो फोर टाइम्स हो जाएगा। तो सॉल्व करेंगे तो के का वैल्यू कितना आ जाएगा यहाँ से, तो के का वैल्यू अपना फोर आ जाएगा इस केस में। तो value of dielectric constant for this medium is equals to how much, तो वैल्यू फोर आ जाएगा अपना, करेक्ट है। तो ये होता है Q equals to C V का जो कॉन्सेप्ट होता है उसका यूज़ करने पे हम सॉल्व करके ये वैल्यू फिगर आउट कर लेते हैं।
आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। बोला है कि alpha particle initially at rest moves through a certain distance in uniform electric field in time t one. A proton also initially at rest takes time t2 to move through the equal distance in the same uniform electric field. Same distance चल रहा है, देखो सेम डिस्टेंस चलने के लिए टाइम कैसे निकालते हैं, तो एस इज इक्वल्स टू होता है यू टी प्लस में कितना हो जाता है हाफ ए टी स्क्वायर हो जाता है। इनिशियली रेस्ट में था तो ये जीरो हो जाएगा, तो एस का वैल्यू कितना हो जाएगा, ये वैल्यू हो जाएगा हाफ ए टी स्क्वायर होता है। तो यहाँ से टाइम टी की बात करेंगे तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा root under two S by कितना हो जाएगा, एक्सेलरेशन ही हो जाएगा ना। अब टाइम की बात करते हैं तो चेंज क्या करेगा, एक्सेलरेशन ही चेंज करेगा ना। किसका किसका neglecting the effect then the ratio of T one by T two, और टी वन किसको लगता है, इलेक्ट्रिक फील्ड टी वन लग रहा है, तो अल्फा को लग रहा है टी वन और प्रोटॉन को लग रहा है टी टू, तो ये हो जाएगा एक्सेलरेशन के रेशियो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल में है, तो ए टू बाई कितना हो जाएगा, ए वन हो जाएगा। अब जरा ध्यान से देखने वाली बात है, ए टू क्या है, प्रोटॉन है, तो प्रोटॉन का चार्ज ई होता है और इलेक्ट्रिक फील्ड ई हो गया, प्रोटॉन का मास कितना होता है, एम होता है। वहीं पे अल्फा पे चार्ज की बात करेंगे तो टू ई हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फील्ड ई हो जाएगा, और वहीं पे मास की बात करेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर एम ना हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा, तो वैल्यू सॉल्व कर देंगे तो कितना हो जाएगा, फोर डिवाइडेड बाई टू हो जाएगा ना, तो कितना आ गया रेशियो, रेशियो का वैल्यू जब सॉल्व किया हमने तो रूट टू आ गया। So the answer would be root two ratio कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। So option two is the most appropriate answer for this question. अगला सवाल की तरफ चलते हैं। बोला कि charge of minus two nanocoulomb fixed at each of the point x equals to one इतना इतना इतना, तो x is equals to जो हमारा दिया हुआ है कितना दिया है, x का वैल्यू दिया है जीरो, इस पर कितना हो जाएगा पोटेंशियल का value on the x axis, then electric field ये इन्फिनिटी दिया है, यहाँ से चलते चलते कहाँ जा रहा है, इन्फिनिटी जा रहा है, पोटेंशियल एट द ओरिजिन। देखो ध्यान से, यहाँ पे आपके पास बहुत सारे चार्जेस दिए हैं, तो ओरिजिन पे बात करना है x इक्वल्स टू जीरो पे। पहला चार्ज कितना पे रखा है, x equals to one centimetre पे, दूसरा चार्ज कितना पे रखा है, x equals to two centimetre पे, फिर कहाँ पे रखा है तो x equals to four centimetre and so on, फिर डबल हो जा रहा है x is equals to eight centimetre. ये सब पे चार्ज रखा हुआ है क्यू, क्यू का वैल्यू कितना दिया है, माइनस टू नैनोकूलम दिया है। तो पोटेंशियल का वैल्यू लिखेंगे तो कितना हो जाएगा, भी का वैल्यू ये हो जाएगा के क्यू, पहले का डिस्टेंस कितना हो जाएगा वन सेंटीमीटर प्लस दूसरे का भी होगा के क्यू और डिस्टेंस कितना हो जाएगा दूसरे वाले का हो गया टू सेंटीमीटर, तीसरे वाले में कितना हो जाएगा के क्यू और ये कितना हो जाएगा फोर सेंटीमीटर हो जाएगा, चौथे में बात करेंगे तो के क्यू हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा eight centimetre and so on, इसको जोड़ते चले जाएंगे। अब बताइए ज़रा के क्यू हो जाएगा, नीचे में कितना आ जाएगा सेंटीमीटर जो दिया है वन ये बाहर आ गया ना, तो कितना बचा एक्सप्रेशन वन हुआ प्लस वन बाई टू हुआ प्लस में वन बाई फोर हो गया प्लस वन बाई एट हो गया एंड सो ऑन। अब देखो जरा के का वैल्यू हो जाएगा nine into ten to the power कितना हो जाएगा नाइन हो जाएगा, और क्यू का वैल्यू कितना है माइनस टू नैनो कूलम है तो टेन की पावर माइनस नाइन कर देंगे, और नीचे सेंटीमीटर है तो वन इंटू टेन की पावर माइनस टू कर देंगे। देखो ये जो टर्म दिया है इसमें वन बाई टू से मल्टीप्लाई करने पे इस पे आ गया, इसमें वन बाई टू से करने पे ही आ गया और वन बाई टू से करने पे ही आ गया। तो गिवन जो सीरीज है वो किसमें दिया है, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन में दिया है और इनफाइनाइट टर्म है, तो एस इन्फिनिटी के सम का फॉर्मूला है, अगर आप जानते हैं तो ठीक है, नहीं तो A by one minus R होता है। ए फर्स्ट टर्म होता है, आर कॉमन डिफरेंस होता है, कॉमन डिफरेंस वो होता है जितना से मल्टीप्लाई करते गए हैं। जैसे वन से वन बाई टू में किए तो वन बाई टू आ गया, फिर वन बाई टू में वन बाई टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन बाई फोर आ जाएगा। ए का वैल्यू वन हो जाएगा, वन माइनस आर मतलब वन माइनस कितना हो जाएगा, वन बाई टू हो जाएगा। माइनस नाइन प्लस नाइन खत्म हो जाएगा तो ये वैल्यू कितना होगा, नाइन टू जा एटीन हो गया तो माइनस में एटीन हो गया, नीचे हो गया माइनस टू और ये वैल्यू हो जाएगा वन डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा, वन बाई टू। तो वैल्यू हो गया माइनस थर्टी सिक्स बाई कितना हो जाएगा, टेन की पावर माइनस टू, तो ऊपर जाके माइनस थ्री सिक्स पे कितना जीरो आ जाएगा, डबल जीरो आ जाएगा और इतना वोल्ट इसका आंसर आपको देखने को मिल जाएगा। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। तो थोड़ा सा मैथमेटिक्स का यहाँ पे यूज़ था, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन का कॉन्सेप्ट लगाना था, अगर उसको आप सही से इस्तेमाल करते तो क्वेश्चन का आंसर बहुत ही आसानी से मिल जाता आपको। अगले सवाल की तरफ चलते हैं कि eight identical spherical liquid drops each are at the electric potential two volt, they are coils to form one big. देखिए जब भी ऐसा कॉइल्स करता है ना, दो जगह क्वेश्चन आता है, कैपेसिटर में आता है और एक सरफेस टेंशन में आता है। इसमें वॉल्यूम को कंजर्व करना कभी ना भूलिए। जैसे पहला जो स्फीयर है छोटा वाला, इसका रेडियस मान लीजिए कितना दिया है, आर दिया है, और चार्ज इसके ऊपर में कितना दिया है, क्यू दिया है। तो पोटेंशियल जो वी दिया है इसका वैल्यू कितना लिख देंगे, के क्यू बाई कितना हो जाएगा आर, और इसका वैल्यू क्वेश्चन में कितना दिया है, टू वोल्ट दिया हुआ है। पहली बात तो ये हो गई। अब ऐसा ऐसा आठ स्फीयर आपस में कॉइल्स किया और एक बड़ा सा स्फीयर का फॉर्मेशन किया। मान लिया कि इसका रेडियस कितना दिया है, कैपिटल आर दिया है, तो आठ स्फीयर जब कंबाइन करता है तो यहाँ पे इसका चार्ज कितना हो जाएगा, एट क्यूब चार्ज हो जाएगा, और वहीं पे रेडियस निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, four by three pi R cube हो जाएगा, and that is equals to eight into छोटे वाले का वॉल्यूम कितना हो गया, four by three pi small R cube हो जाएगा। अब देखेंगे यहाँ से फोर बाई थ्री पाई से four by three pi cancel हो जाएगा, तो आर क्यू का वैल्यू कितना हो जाएगा, एट आर स्मॉल क्यू। तो आर जो दिया होगा इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, दो का क्यूब कितना होता है, आठ होता है, और स्मॉल आर का क्यूब है तो इतना हो जाएगा। अब जो इसका बाद वाले का पोटेंशियल निकालेंगे भी क्यू, तो कितना हो जाएगा, के हो गया, बाद वाले के चार्ज मान लीजिए कैपिटल क्यू है और रेडियस इतना हो गया, तो वैल्यू कितना है, कैपिटल क्यू कितना हो जाएगा, एट टाइम्स स्मॉल क्यू हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, टू टाइम्स रेडियस हो जाएगा। टू से करेंगे तो फोर टाइम्स होगा और ये बाहर होके हो जाएगा के क्यू बाई आर हो गया। के क्यू बाई आर का वैल्यू हमको पहले से पता है कितना है, टू दिया हुआ है, टू से मल्टीप्लाई कर दोगे आप तो कितना आ जाएगा, एट वोल्ट आ जाएगा। तो जो बड़ा वाला स्फीयर होता है उसका आंसर कितना हो गया, एट वोल्ट। याद रखना है जब भी ऐसा कहानी मिले आपको जहाँ पे क्या कर रहा है कि ये स्फीयर कुछ दिया है और ये कॉइल्स करता है, कॉइल्स करके एक बड़ा सा स्फीयर बनाता है, उस केस में वॉल्यूम वाला जो पोर्शन होता है वो क्या करना है आपको, कंजर्व रखना है, ठीक है। चलो अगला सवाल है कि three capacitor C one, C two and C three are joined in series. This series combination is connected to 14 volt battery then the potential difference across C two. सबसे पहली बात है कि जब सीरीज में जोड़ते हैं तो आपका जो इक्विवेलेंट होता है वो ऐसे निकलता है ना, one by C is equals to one by C one plus कितना हो जाएगा one by C two plus one by C three. किसी भी कैपेसिटर के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस चाहिए तो अगर हम चार्ज निकाल लेते हैं तो अपना काम हो जाएगा, बिकॉज we इक्वल्स टू कितना होता है क्यू बाई सी हो जाता है। तो इसको जब सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा वन बाई थ्री हो जाएगा प्लस वन बाई सिक्स हो जाएगा प्लस में कितना हो जाएगा वन बाई ट्वेल्व हो जाएगा, एल सी एम ट्वेल्व हो गया। तीन से करेंगे तो फोर हो जाएगा, सिक्स से हो जाएगा टू और ये हो गया वन। तो जो सी का वैल्यू हो जाएगा, ये वैल्यू कितना हो जाएगा ट्वेल्व डिवाइडेड बाई चार दो छः कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। तो ट्वेल्व बाई सेवन माइक्रोफाराड इसका वैल्यू आ गया। तो बैटरी से निकलने वाला जो चार्ज हो जाएगा वो ये कितना हो जाता है, सी इक्विवेलेंट इंटू वोल्टेज होता है ना। तो सी इक्विवेलेंट का वैल्यू हो गया मेरा ट्वेल्व बाई सेवन और वोल्टेज कितना हो जाएगा फोर्टीन वोल्ट हो जाएगा। तो सात से करेंगे चौदह दो हो जाएगा, तो वैल्यू चार्ज का हो जाएगा ट्वेंटी फोर माइक्रोकुलम का चार्ज आ जाएगा। और ये सारे से तो सेम ही जा रहा है, तो सी टू कैपेसिटर से पोटेंशियल निकालना है तो वी टू का बात करेंगे तो कितना हो जाएगा क्यू बाई सी टू ना, because Q equals to C V होता है और क्यू का वैल्यू कितना दिया है ट्वेंटी फोर दिया है एंड सी टू की बात करेंगे तो छः दिया है, छः से चौबीस करोगे तो फोर टाइम्स कैंसिल हो जाएगा। तो वैल्यू कितना आ गया इस क्वेश्चन में, जो पोटेंशियल डिफरेंस था ये फोर वोल्ट का जनरेट हो जाएगा, ये जो कॉम्बिनेशन दिया है यहाँ पे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बोला है कि इसमें यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड दिया है fifty volt per meter exist in XY plane parallel to the y axis. Then in configuration potential difference VA minus VB का बात करना है, तो A से B का बात करना है। देखिए ध्यान से, पोटेंशियल जो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है ना, इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन होता है change in potential. Electric field किधर होता है, चेंज इन पोटेंशियल की तरफ होता है। और इलेक्ट्रिक फील्ड ऑलवेज होता है E is perpendicular to equipotential होता है, याद रखिएगा E is always perpendicular to कैसा होता है, इक्वी पोटेंशियल। तो जो लाइन दिया है एक्स एक्सिस का जो लाइन दिया है इस पर ये कैसा दिया है, परपेंडिकुलर दिया है ना, मतलब जो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग हर एक पॉइंट का पोटेंशियल कैसा हो जाएगा, सेम हो जाएगा। Electric field is always perpendicular to the equipotential. और इलेक्ट्रिक फील्ड जिधर होता है पोटेंशियल उधर ही चेंज करता है, उसके परपेंडिकुलर में कोई चेंज नहीं होगा, मतलब एक्स एक्सिस के अलॉन्ग कुछ चेंज ही नहीं हो रहा होगा। तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना हो जाएगा, जीरो। डिफरेंस क्या है, इंडिविजुअल का जो वैल्यू है वो फिक्स है, इसलिए डिफरेंस कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। याद रखना है electric field is always perpendicular to the equipotential. Electric field Y की तरफ है, मतलब एक्स की तरफ क्या हो जाएगा, इक्वी पोटेंशियल है, पैरेलल लाइंस दिया है तो, तो डिफरेंस निकालेंगे तो डेफिनेटली जीरो हो जाएगा। तो बहुत ही अच्छा सा थ्योरेटिकल पॉइंट आपसे काफ़ी सिंपल तरीके से पूछा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बोला कि two parallel plate capacitor having capacitance this in this charge to potential 25 volt and 15 volt respectively, the plates of unlike polarity of two capacitor are connected together, then the loss of energy in the arrangement of capacitor is what.
जब भी देखेंगे बात इसमें, जब भी आप देखोगे तो करना क्या है कि जब भी पोटेंशियल को जब इसे कनेक्शन और डिसकनेक्शन करते हैं ना, तो लॉस इन एनर्जी होता है, इसका फार्मूला होता है C one into C two divided by C one plus C two into V one minus V two का होल स्क्वायर। इस फार्मूले को याद करने का एक और तरीका है, परफेक्टली इनइलास्टिक कोलिजन में भी जो एनर्जी लॉस होता है ना वो ऐसा ही होता है, सिर्फ वहाँ पे लिखते हैं M one M two by twice of M one plus M two into V one minus V two का होल स्क्वायर। यहीं पे जब दो डिस्क होता है, जब आप एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन करते हो, दो अलग-अलग आता है आपस में कंबाइन करके कॉमन से चलना शुरू करते रहे है, तो वहाँ भी जब loss of rotational kinetic energy लगाते हो तो सिर्फ सी की जगह पर मोमेंट ऑफ इनर्शिया हो जाएगा, मतलब I one I two by twice of I one plus I two, और जो वी है उसके जगह पे ओमेगा हो जाएगा, तो omega one minus omega two का होल स्क्वायर। तो आप देख सकते हो कि इक्वेशन काफ़ी मल्टीपल यूज़ का इक्वेशन दिया गया है, ठीक है। तो अलग-अलग फॉर्मेट में लिखा रहता है, एक्सप्रेशन मोर और लेस एक जैसा होता है, तो एक समझ गए तो आप हर जगह पे लगा सकते हैं। आप यहाँ पे वैल्यू लिखेंगे C one and C two है, इसका वैल्यू सब्सटीट्यूट करते चले जाएंगे, तो कितना दिया है, सी वन का वैल्यू सिक्स दिया है, सी टू का वैल्यू कितना दिया है, थ्री दिया है, divided by twice of six plus three दिया है। ऑपोजिट पोलैरिटी, देखो सेम पोलैरिटी को रखते हैं तो V one minus V two रखते हैं, और जो ऑपोजिट पोलैरिटी करेंगे तो क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा। ये दिया फिफ्टीन वोल्ट दिया है और दूसरे का दिया है ट्वेंटी फाइव वोल्ट, क्योंकि अपोजिट पोलैरिटी कनेक्ट कर रहे हैं तो दूसरे का वैल्यू नेगेटिव पुट करेंगे, तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव प्लस कितना होगा फिफ्टीन हो जाएगा, और इसका स्क्वायर कर देंगे। देखो ये दिया था माइक्रो में, तो देखो यहाँ माइक्रो और माइक्रो है, तो एक माइक्रो तो कैंसिल हो गया, तो एक माइक्रो बचा हुआ है, तो टेन की पावर माइनस सिक्स से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। ये जब सॉल्व कर दोगे तो कितना हो जाएगा, सिक्स थ्री एटीन डिवाइडेड बाई छः प्लस तीन कितना होता है नौ, और पच्चीस प्लस पंद्रह कितना होता है पचास होता है, और ये भी कितना होता है पचास हो जाता है, और दस की पावर कितनी हो जाएगी माइनस सिक्स हो जाएगी। या अठारह अठारह खत्म हो गया तो ये कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हो गया। कितना आ गया वैल्यू जब सॉल्व किया हमने तो सिक्स थ्री नाइन हो गया, सिक्स एटीन हो गया, प्लस सिक्स प्लस थ्री कितना हो गया नाइन हो गया। तो सॉल्व कर लेंगे, देखो एक मिनट आ जा रहा है कि नहीं आ जा रहा है, ट्वेंटी फाइव हो जा रहा है और ट्वेंटी फाइव पे डबल जीरो आ गया यहाँ पे, और इंटू कितना हो जाएगा दस, तो ये हो जाएगा इंटू हो जाएगा टेन की पावर कितना हो गया माइनस सिक्स हो गया। एक मिनट यहाँ पे ऑप्शन का कुछ सीन दिया है, टू इंटू सिक्स प्लस में डेटा सही दिया ना, ट्वेंटी फाइव हो गया, और ये कितना दिया फिफ्टीन दिया। अपोजिट पोलैरिटी को कनेक्ट कर देते हैं तो वोल्टेज कितना कर देना है प्लस कर देना है, ट्वेंटी फाइव प्लस फिफ्टीन हो जाएगा तो पच्चीस पाँच तीस दस चालीस है, पचास नहीं हो गया यार, चालीस ना होगा, फोर्टी इंटू कितना हो जाएगा फोर्टीन हो जाएगा, तो ये वैल्यू कितना हो जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड हो जाएगा। तो ये वैल्यू माइनस सिक्स है तो कितना लिखेंगे सिक्सटीन हंड्रेड माइक्रो जूल लिखेंगे, ठीक है। थोड़ा सा फॉल्ट है ये, एडिशन थोड़ा गड़बड़ कर दिया था हमने, तो सिक्सटीन हंड्रेड जूल इसका आंसर हो जाएगा, माइक्रो जूल में हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। बोला है कि three charges plus Q, small q and Q are placed at the vertices of right angle isosceles triangle.
Then the net electrostatic potential of the system of the these three point charges is zero. तो देखो सबसे पहला होता है कि तीन चार्ज है तो, तो पेयर बना के लिखते हैं ना, इसमें इसमें दो और दो है तो ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा, टू रूट टू हो जाएगा ना। तो इस केस में पॉसिबल नंबर ऑफ पेयर्स होते हैं ना, इसका फॉर्मेशन हम लोग करते हैं। तो पॉसिबल नंबर ऑफ पेयर का जब करेंगे तो क्या हो जाएगा, यू के वैल्यू लिखेंगे तो ये वैल्यू हो जाएगा के हो जाएगा क्यू वन क्यू टू, मतलब capital Q small Q by हो जाएगा टू प्लस कितना होगा के, और ये हो जाएगा capital Q small Q divided by हो जाएगा टू प्लस में कितना हो जाएगा के हो जाएगा क्यू और क्यू का वैल्यू कितना हो जाएगा क्यू स्क्वायर ना हो गया, और डिवाइडेड बाई डिस्टेंस कितना हो गया टू रूट टू, और ये वैल्यू बोला कि इसका कितना कर देना है, जीरो कर देना है। इसका मतलब ये दोनों को जोड़ देंगे तो टू हो गया के capital Q small Q divided by कितना हो जाएगा टू हो जाएगा, प्लस में होगा के क्यू स्क्वायर डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा टू रूट टू, और ये कितना हो जाएगा जीरो। टू से टू कैंसिल कर दिए, के से के कैंसिल कर दिए और इससे इसको कैंसिल कर दिए, तो वैल्यू कितना हो जाएगा capital Q plus small Q by कितना हो जाएगा two root two is equals to zero. तो यहाँ से स्मॉल क्यू का वैल्यू जब निकालते हो तो टू रूट टू हो जाएगा नेगेटिव में, और ये कितना हो जाएगा कैपिटल क्यू हो जाएगा। Small Q is equals to minus two root two into capital Q हो जाएगा। तो सॉल्व करने के बाद जो इसका आंसर आता है ऑप्शन नंबर टू आ जाता है। अगला सवाल है कि ऑप्शन ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसमें बोला है कि electric potential at a point X Y Z in space is given by this expression, then electric field at a point this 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 is what. याद रखना बहुत ही सिंपल से कॉन्सेप्ट पे बेस्ड होता है कि इलेक्ट्रिक फील्ड का जो वैल्यू होता है ना ये कितना होता है, नेगेटिव ऑफ पोटेंशियल ग्रेडियंट होता है, minus D V by D R होता है। बस इसमें याद रखना एक बात कि जब एक्स में डिफरेंशिएट कर रहे हैं तो उस समय क्या करना है, वाई को कांस्टेंट रखना है। जब वाई में डिफरेंशिएट कर रहे हैं तो एक्स और जेड कांस्टेंट रखना है, मतलब जिसमें डिफरेंशिएट कर रहे हैं उसको छोड़ के बाकी सबको कैसा रखना है, कांस्टेंट रखना है। जैसे इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्स कंपोनेंट निकालना है तो क्या करेंगे, इसको minus D V by D X करेंगे, तो एक्स में डिफरेंशिएट करेंगे तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स हो जाएगा, वाई छूट जाएगा। यहाँ पे कोई एक्स नहीं है तो कितना हो जाएगा जीरो, और यहाँ पे एक्स है तो वन हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा माइनस में जेड स्क्वायर हो जाएगा। वैल्यू पुट कर देंगे कितना, माइनस वन जब पुट करेंगे यहाँ पे और माइनस वन तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो हो गया टू, और जेड स्क्वायर की जगह पे कितना का जाएगा वन, तो टू माइनस वन कितना हो जाएगा वन। तो एक्स कंपोनेंट का जो वैल्यू हो जाएगा सिंप्लीफाई करने के बाद ये कितना आ जाएगा यहाँ पे, तो एक्स कंपोनेंट जो दिया है इसका वैल्यू आ जा रहा है मेरा माइनस वन आ जा रहा है। इसी तरीके से जब निकालते हैं इसका वाई कंपोनेंट के वैल्यू निकालते हैं तो माइनस में हो जाएगा एक्स स्क्वायर हो गया, वाई का डिफरेंशिएशन वन हो गया, माइनस वाई स्क्वायर का टू वाई हो गया, जेड छूट जाएगा और ये तो कहीं पे वाई है नहीं, खत्म हो जाएगा। वैल्यू पुट करेंगे तो एक्स का वैल्यू माइनस वन दिया है ना, तो माइनस वन का स्क्वायर हो गया वन, तो ये हो गया वन माइनस टू, वाई के वैल्यू माइनस वन तो माइनस माइनस कितना होगा प्लस, और जेड का वैल्यू कितना है माइनस वन, तो फिर से आ गया माइनस, तो हो जाएगा माइनस टू, तो ये हो गया one minus two minus one, पहले से एक माइनस है तो कितना हो जाएगा प्लस वन हो जाएगा। तो वाई कंपोनेंट का वैल्यू कितना आ जा रहा है मेरा प्लस वन, तो माइनस आई प्लस जे, अरे सब निकालना पड़ेगा और इतना भी ऑप्शन क्लियर नहीं हो रहा है। जेड कंपोनेंट निकालेंगे तो कितना हो जाएगा माइनस डी वी बाई क्या हो जाएगा डी जेड हो जाएगा, तो माइनस जेड में जब हम बात करते हैं तो एक्स स्क्वायर वाई है पहला तो खत्म हो जाएगा, दूसरा वाई स्क्वायर जेड है तो सिर्फ बचेगा वाई स्क्वायर, और तीसरा जेड स्क्वायर है तो हो जाएगा टू जेड, और ये कितना हो गया एक्स हो गया। यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे वाई स्क्वायर मतलब ये हो जाएगा माइनस वन ही रह जाएगा, माइनस जेड का वैल्यू माइनस वन दिया है और एक्स का वैल्यू भी माइनस वन, तो माइनस माइनस प्लस, ऑलरेडी यहाँ पे माइनस है तो ये आ जाएगा खत्म, तो ये दोनों ऐड हो गया हो जाएगा माइनस थ्री, और पहले से एक माइनस है तो हो जाएगा प्लस थ्री।
तो वैल्यू ऑफ इलेक्ट्रिक फील्ड लिखेंगे तो एक्स कंपोनेंट वाला में क्या लगा देंगे, आई कैप, वाई कंपोनेंट वाले में लिखा देंगे तो कितना हो जाएगा, जे कैप, और जेड कंपोनेंट में लगाएंगे तो कितना हो जाएगा, थ्री के कैप हो जाएगा। Then the value of electric field is minus I cap minus J cap plus three K cap हो जाएगा और ये आपका आंसर हो जाएगा। तो देखने से यहाँ पे ये महसूस हो रहा है कि ऑप्शन नंबर थ्री मेरा करेक्ट आंसर दिया हुआ है। अगला सवाल दिया है कि two identical metal plates A and B are given charge this and this respectively. Now the plates A and B are brought close to form a parallel plate capacitor अब capacity is twenty microfarad, then the potential difference. देखो बहुत ही बेहतरीन सा क्वेश्चन पूछा हुआ है। सबसे पहले बात ये जान लीजिए कि दो प्लेट्स को जब सामने लाते हैं आप, when we bring two plates together, जिस पे चार्ज कितना था Q one and Q two था। सपोज कर लिया इस प्लेट पे चार्ज कितना था क्यू वन था और इस प्लेट पे चार्ज कितना था क्यू टू था। तो उस केस में इसके बाहरी सरफेस पे चार्ज जो होता है वो कितना हो जाता है, तो दोनों चार्ज का सम बाई कितना हो जाता है टू हो जाता है। और यहाँ भी बाहर वाले प्लेट पे बात करेंगे तो ये भी कितना हो जाएगा Q one plus Q two divided by two हो जाता है। वहीं पे इस अंदर वाले फेस पे बात करते हैं तो चार्ज की value Q one minus Q two by two हो जाता है और ये यहाँ पे हो जाएगा माइनस में Q one minus Q two divided by two हो जाता है। अब इसके बाद जो हमें चार्ज दी हुई है इससे इसके अंदर वाले प्लेट पे जो चार्ज निकालते हैं तो चार्ज ऑन कैपेसिटर ना हो जाता है क्यू का वैल्यू। तो इस कैपेसिटर प्लेट का जो चार्ज हो जाएगा ये कितना हो जाएगा Q one minus Q two by कितना हो जाएगा टू हो जाएगा। और क्यू वन का वैल्यू कितना दिया है ट्वेंटी दिया है, माइनस कितना हो जाएगा माइनस सिक्सटी और डिवाइडेड बाई कितना हो जाएगा टू। तो ये कितना हो जाएगा, ये वैल्यू होगा साठ बीस अस्सी बाई टू कितना हो जाएगा फोर्टी माइक्रोकुलम हो जाएगा ना। तो जो वैल्यू निकाला हमने चार्ज का Q one plus Q two by two, तो यहाँ पे अंदर पे जो निकालो कितना हो गया फोर्टी माइक्रोकुलम हो जाएगा। और भी का वैल्यू कितना हो जाएगा, Q equals to C भी होता है तो भी का वैल्यू कितना हो जाएगा क्यू बाई सी हो जाएगा, जो भी क्यू हमने निकाला है। और क्यू कितना है फोर्टी माइक्रोकुलम दिया है और capacitance का जो वैल्यू दिया है ये दिया है ट्वेंटी माइक्रोफैराड दिया हुआ है। तो इसे इसको कैंसिल करोगे तो टू टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, तो वैल्यू कितना आ जाएगा टू वोल्ट इसका आंसर हो जाएगा। बहुत ही खूबसूरत सवाल था जिसमें काफ़ी कुछ सीखने को आपको मिल सकता है। तो ये होता है दो प्लेट्स को अगर हम रखते हैं अलग अलग चार्ज का तो उसमें पोटेंशियल डिफरेंस कैसे निकालते हैं, then this is how we calculate the value. अगले क्वेश्चन की तरफ जब हम बढ़ते हैं तो ये क्वेश्चन दिया है, इसमें कह रहा है कि in the given circuit C one का वैल्यू थ्री दिया और सी टू का वैल्यू सिक्स दिया हुआ है, सी थ्री का वैल्यू सिक्स दिया, सी फोर का वैल्यू ट्वेल्व दिया हुआ है, तो सी फाइव का वैल्यू नाइन दिया है। Then the charge drawn from the battery, देखेंगे ध्यान से यहाँ पे C one by C three का वैल्यू निकालो पहले, सी वन बाई कितना कर दो सी थ्री, तो सी वन दिया थ्री और सी थ्री का वैल्यू सिक्स दिया, वैल्यू आ गया one by two. Value of C two by C four निकालेंगे तो सी टू का वैल्यू सिक्स हो जाएगा और सी फोर का वैल्यू ट्वेल्व आ जाएगा, वन बाई टू आ गया। तो क्योंकि C one by C three is equals to C two by C four दिया है, मतलब ये जो कंडीशन है ये है बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज का कंडीशन दिया हुआ है। जब बैलेंस दिया है तो बीच वाले के कोई काम नहीं है, सी वन सी टू किस में हो जाएगा सीरीज में हो जाएगा, and C three C four किस में हो जाएगा पैरेलल में हो जाएगा। इसका हमें निकालना पड़ेगा यहाँ पे इक्विवेलेंट का वैल्यू, और सी वन का वैल्यू थ्री दिया है, सी टू का वैल्यू सिक्स दिया है, इसका वैल्यू सिक्स दिया और ट्वेल्व दिया। सिक्स और थ्री का कितना हो जाता है तो three into six divided by कितना हो जाएगा थ्री प्लस सिक्स हो जाएगा, मतलब एटीन हो जाएगा, डिवाइडेड बाई नाइन हो जाएगा, वैल्यू हो जाएगा टू माइक्रोफैराड हो जाएगा। और सिक्स और ट्वेल्व का हो जाएगा सिक्स प्लस ट्वेल्व बाई हो जाएगा एटीन, सिक्स से करेंगे एटीन, थ्री से करेंगे तो कितना होगा फोर टाइम्स, तो वैल्यू कितना हो जाएगा फोर माइक्रोफैराड हो जाएगा। अब ये दोनों का दोनों पैरेलल में दिया है तो सी इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा टू प्लस फोर हो जाएगा, विच मीन्स सिक्स माइक्रोफैराड इसका वैल्यू हो जाएगा। और क्यू का वैल्यू चाहिए हमें, तो क्यू का वैल्यू होता है सी इक्विवेलेंट इंटू वी हो जाता है। सी इक्विवेलेंट छः हो गया, वी का वैल्यू दो हो गया, तो बारह वोल्ट इसका आ जाएगा, ट्वेल्व माइक्रोकुलम इसका आ जाएगा चार्ज का वैल्यू जो बैटरी से ड्रॉन यहाँ पे हो रहा है। तो वैल्यू कितना हो जाएगा चार्ज का, तो वैल्यू हो जाएगा twelve microcoulomb, option number two. Next question जो दिया है इसमें बोला हुआ है कि three conducting cell A B and C are as shown in the figure, ऐसा दिया हुआ है डायग्राम में। और if plus three Q charge is given to the inner shell and minus two Q in the middle shell and plus Q in the outer shell, then charge on the inner surface of the outermost cell. बहुत ही खूबसूरत सवाल दिया है। Plus three Q charge is given on the inner, देखिए इसमें चार्ज कितना हो गया, प्लस थ्री क्यू चार्ज हो गया। इसके बाद दिया है कि माइनस टू क्यू चार्ज दिया है यहाँ पे मिडिल वाले पे, और बाहर वाले पे चार्ज कितना दिया है तो प्लस क्यू दिया हुआ है। बोला है कि charge on the inner surface of the outermost, देखो कंडक्टिंग का प्रोसेस इस्तेमाल करना, ए पे दिया प्लस थ्री क्यू, तो यहाँ पे इंड्यूस कितना हो जाएगा माइनस थ्री क्यू चार्ज हो गया। लेकिन इस पर नेट चार्ज कितना है माइनस टू क्यू दिया है ना, तो माइनस थ्री क्यू अगर अंदर में आ गया तो बाहर में कितना जाएगा, बाहर में नेट चार्ज तो माइनस टू क्यू करना है तो बाहर वाले पे चार्ज कितना हो जाएगा प्लस क्यू। देखो दोनों को जोड़ दो, प्लस क्यू और माइनस थ्री क्यू कितना हो जाएगा माइनस टू क्यू हो जाएगा। और यहाँ पे जब प्लस क्यू चार्ज हो जाता है आपका तो इसके इनर सरफेस पे कितना हो जाएगा चार्ज माइनस क्यू हो जाएगा। और बाहर वाले पे टोटल चार्ज कितना दिया था, टोटल चार्ज का वैल्यू प्लस क्यू दिया हुआ था बाहर वाले पे जो आउटर सेल है, तो अंदर है माइनस क्यू चला गया तो बाहर में चार्ज कितना होना पड़ेगा प्लस टू क्यू होना पड़ेगा ना, क्योंकि दोनों को ऐड करने पे चार्ज कितना आना चाहिए मेरा प्लस क्यू ही आना चाहिए। ये भी कंसिस्टेंट है, प्लस क्यू और माइनस थ्री क्यू चार्ज को जोड़ोगे तो बताओ माइनस टू क्यू आ जा रहा है और अंदर वाले पे तो प्लस थ्री क्यू ही है। तो हर एक सरफेस पे चार्ज पता हो गया। कंडक्शन यहाँ पे इंडक्शन हो जाएगा, जो चार्ज दिया है उसके अपोजिट नेचर का चार्ज दूसरे वाले पॉइंट पे ऐसा इंड्यूस हो जाता है। तो आउटर सेल के जो इनर सरफेस पे चार्ज है वो वैल्यू माइनस क्यू हो जा रहा है। इंडक्शन में हमेशा ऑपोजिट नेचर का चार्ज होता है वो इंड्यूस हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि three charges are placed in X Y plane as shown in the figure, each at distance L from the origin O, then dipole moment of the configuration is what. देखो ये जो पॉइंट है ये दिया है मेरा कितना है माइनस फोर क्यू चार्ज दिया हुआ है। अभी माइनस फोर क्यू को अगर आप एज्यूम करो माइनस टू क्यू और माइनस टू क्यू, तो एक माइनस टू क्यू और प्लस टू क्यू एक डाइपोल इधर बना देगा और minus Q plus two Q dipole इधर एक बना देगा। अब क्योंकि जो डिस्टेंस दिया है यहाँ पे, डिस्टेंस की वैल्यू कैसे है, ये भी एल दिया है, ये भी एल दिया और ये भी एल दिया है, ये 90 है, मतलब ये एंगल 45 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, ये भी 45 और ये भी 45। So practically you are having two dipoles ऐसा दिया हुआ है, जिसका डाइपोल मोमेंट कितना हो जाएगा टू क्यू एल है, चार्ज के वैल्यू टू क्यू, डिस्टेंस के वैल्यू एल दिया है, और इसका रिजल्टेंट निकालना है। और ये एंगल भी कितना है 45 और ये एंगल भी कितना है 45 दिया है ना।
और ये कितना हो जाएगा टू क्यू एल। तो इधर की तरफ कितना हो जाएगा टू क्यू एल हो जाएगा, कॉस कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव, क्योंकि दोनों एक साइड है तो दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये कितना हो जाएगा टू क्यू एल हो जाएगा, cos forty five one by root two हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा टू हो जाएगा। टू से करेंगे तो रूट टू टाइम्स ना हो जाएगा, तो वैल्यू करेंगे तो टू रूट टू हो जाएगा, क्यू एल हो जाएगा, कितना हो जाएगा two root two Q L हो जाएगा। एक मिनट ध्यान से देखना यहाँ पे, तो सॉल्व करना है यहाँ पे, डिस्टेंस के वैल्यू निकालना था डाइपोल मोमेंट में, सॉरी सॉरी डाइपोल मोमेंट का जो वैल्यू दिया ना थोड़ा गड़बड़ हो गया यार। यहाँ पे जब देखोगे, चलो इसको इसका वैल्यू कर दो कितना, डाइपोल मोमेंट कितना दिया है, ये दिया पी और ये दिया पी, तो पी नेट का वैल्यू कितना हो जाएगा, एक की वजह से पी कॉस तो दूसरे की वजह से कितना हो जाएगा टू पी कॉस फोर्टी फाइव ना हो जाएगा, तो टू हो गया, पी का वैल्यू कितना हो जाएगा टू क्यू हो गया, और ये वाला डिस्टेंस कितना हो जाएगा यार, ये डिस्टेंस तो रूट टू एल ना हो जाएगा, ये वैल्यू कितना हो जाएगा रूट टू एल, तो टू क्यू हो गया इंटू रूट टू एल हो गया, और कॉस फोर्टी फाइव कितना होता है वन बाई रूट टू होता है, ऐसे ऐसे इसको कैंसिल कर दिया, ठीक है, यहाँ से इसको कैंसिल करेंगे तो ये क्या हो जाएगा आपस में मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो कितना होगा टू टू जा फोर ना हो गया, और क्यू हो गया और एल हो गया, और डायरेक्शन किधर की तरफ हो रहा है, तो डायरेक्शन इसका हो जा रहा है जे कैप, वाई एक्सिस की तरफ हो जा रहा है, तो जे कैप हो जाएगा। तो answer is four Q L and direction is J cap, option two is absolutely correct answer for this question. Next है कि पार्टिकल है चार्ज टू माइक्रोकूलम है और मास टू मिलीग्राम दिया हुआ है, एम जी दिया हुआ है, is moving with velocity two metre per second, is subjected to uniform electric field of magnitude ten volt per metre for three second, then the final speed of this particle is what. देखो इलेक्ट्रिक फील्ड जब आ रहा है तो इसकी वजह से क्या हो जाएगा, इसके ऊपर में फोर्स लगेगा ना, तो एक्सेलरेशन कितना प्रोड्यूस होगा, तो एक्सेलरेशन फोर्स होता है डिवाइडेड बाई मास हो जाता है, और पार्टिकल है जिसका चार्ज दिया है दो माइक्रो है तो टेन की पावर माइनस सिक्स दिया हुआ है, और इलेक्ट्रिक फील्ड कितना दिया है टेन दिया है, और वहीं पे जो इसका मास का वैल्यू लिखा हुआ है कितना दिया है two into two into ten to the power minus six लेना है, ये भी, अ, जो दिया है हमारा माइक्रो लिखा हुआ था, आ, मिली लिखा है तो मिली का टेन की पावर माइनस थ्री होगा, ग्राम को केजी में करेंगे तो वो भी हो जाएगा माइनस थ्री, तो कितना हो जाएगा टेन की पावर माइनस सिक्स हो जाएगा पूरा पूरा। तो इसे खत्म हो जाएगा, कैलकुलेट करके कितना आ जाता है एक्सेलरेशन का value ten metre per second square का वैल्यू आ जाता है। और किसी भी टाइम पे वेलोसिटी निकालना है तो v is equals to कितना हो जाता है u प्लस ए टी हो जाता है, और u का वैल्यू कितना दिया था तो फाइव दिया है क्वेश्चन में इनिशियली, प्लस एक्सेलरेशन का वैल्यू टेन दिया है और टाइम का वैल्यू दिया कितना है थ्री सेकेंड है, तो वैल्यू हो जाएगा फाइव प्लस टेन थ्री ज़ा थर्टी, दोनों को ऐड कर दोगे तो वैल्यू हो जाएगा थर्टी फाइव मीटर पर सेकेंड। कितना आ जाएगा इसका वेलोसिटी का वैल्यू आ जाएगा thirty five metre per second. Moving ahead to the next question, ये सवाल जो बोला है आज का आखिरी क्वेश्चन दिया है, बोला है कि six charges are placed at the vertices of a regular hexagon of side A as shown in the figure, then electric field at the centre O is what. यहाँ पे बात करना है, देखो जो चार्ज कॉन्फ़िगरेशन है सिमेट्रिक दिया है, पूरा का पूरा कैसा है सिमेट्रिक, ये प्लस क्यू के फील्ड को ये प्लस क्यू के फील्ड को ये कैंसिल कर देगा, फिर वो ऊपर का प्लस क्यू हो गया ये वाला, और इसके फील्ड को ये वाला प्लस क्यू कैंसिल कर देगा, ये प्लस क्यू के फील्ड को ये वाला प्लस क्यू कैंसिल कर देगा, तो नेट फील्ड का वैल्यू कितना हो जाएगा इस पॉइंट पे जीरो हो जाएगा। सिमेट्रिक कॉन्फ़िगरेशन में इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, इसका वैल्यू कितना हो जाता है जीरो हो जाता है। यही रूल एप्लीकेबल है स्क्वायर के सेंटर पे, सर्कल के सेंटर पे, किसी भी रेगुलर जो पॉलीगन होता है उसके सेंटर पे फील्ड का वैल्यू निकालते हैं तो इतना ही होता है। तो सिमेट्रिसिटी की वजह से फील्ड जो हुआ इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, यहाँ पे जीरो हो गया। तो ये था हमारा इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रोस्टैटिक का पूरा पूरा रिविजन था। जो नेक्स्ट एक हम मॉक करेंगे वो इलेक्ट्रिक फील्ड का, इलेक्ट्रिसिटी का होगा, जिसमें पूरा का पूरा टॉपिक है उसको कवर करेंगे। अभी further go for the other topics too. So keep revising and it is ऐसा ऑब्जर्वेशन आया है कि जो रेगुलर मॉक का practice करते हैं ना, they are able to enhance their marks by almost thirty percent in their exam. So practicing question is very very important. आप सिर्फ थ्योरी भर के रिवीजन एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो और अच्छे स्कोर की आप, आप एक्सपेक्टेशन नहीं रख सकते हो। तो इसके लिए आपका कंटिन्यूस क्वेश्चन बनाना बहुत ज़रूरी होता है and in that segment I'm helping you. And if you consider these things are useful for you, then do consider subscribing this channel and hit the like button and share with others. Thank you for watching till then. Bye bye.